How many terms of AP, जिसकी terms देर रखी हैं 9, 17, 25, must be taken so that the given sum will be 636. तो कितनी term आपको लेनी हैं? तो कहने का मतलब क्या हुआ? इसका solution इस्टार्ट करते हैं, तो इसमें सबसे पहले देखिए, A आपको बड़ी सानी सी दिख रहा होगा. A क्या है? यह 9. आपको ची यह होता है, D, D पता कर दो, D कितना है? 17-9, ऐसे करके दिखाना हमेशा, तो यह आजाएगा 8. और how many terms, आपको कितनी term लेनी हैं कि sum 636 बन जाएं? कहने का मतलब यह हैं कि उसने SN दे रखा है, 636. How many terms? यहने कि N is your question mark. यह पता करना है. आपको शिती सी बात है, SN का formula यूज कर लो. SN का formula हमारा पहले formula जुरूर लिखना exam में. तो हमारा जो formula है वो क्या है? SN equals to N by 2, twice A plus N minus 1 into D. तो SN की value आप यहाँ पर रखतीजिए. SN की value हमारी क्या है? 636 और N पता नहीं. और 2A, A यहने कि A हमारा है 9, तो यहाँ 18 लिख देता हूँ. प्लस N minus 1 ऐसी रहना दो. और D की value 8 आ रही है. देखो इसमें न 2 कट जाएगा. तो इसमें से 2 common ले लो. अगर मैं इसमें से 2 common ले लेता हूँ, तो यहाँ तो बचेगा 9, और यहाँ बचेगा 4. प्लस N minus 1 into 4. अब इसको expand करेंगे, तो यह आपका हो जाएगा 9 plus 4 N minus 4. और यह हो जाएगा 9 4 N plus 5. और अगर इसको अब हम multiply करतें, N की bracket के अंदर, तो यह हो जाएगा 4 N square plus 5 N. और यह हमारा बन जाता है, यहाँ पर 0, हमने 636 को इदर बेजा, तो 4 N square plus 5 N minus 636. अब इसको आपने करना है, quadratic equation आपके सामने, अब इसको solve कीजिए. अब इसमें हमारे जो टुकडे आ रहे हैं, इसके वो क्या रहे हैं हमारे, 4 और 636 को multiply करेंगे, तो यह multiply करने पर हमारा आता है, 4 multiplied by 636 को, तो यह आता है, 2, 5, 4, 4. अब आपने 5 के piece ऐसे करने हैं, कि 2, 5, 5, 4 बनें, तो वो हमारे बने 53 minus 48. इन दोनों की एकर गुणा करते हैं, 53 into 48, तो यह हमारा 2, 5, 4, 4 बनता है. तो यहनिकि जो 5 है, उसको आप split कर सकते हैं, 53 N minus 48 N, minus 6, 3, 6. तो यहाँ पर आप common लेंगे N, बचेगा क्या 4 N, plus 53, और यहाँ पर क्या common लेंगे आप, 12 common लेंगे, minus के 12, तो minus के 12 common जब लेंगे, तो यहाँ बचेगा 4 N, plus 53, तो इससे आप यहाँ पर बचेगा portion यहाँ कर लेते हैं, तो देख सकते हों कि N minus 12, और 4 N, plus 53, equals to 0, यह बनेगा, और इस वाले factor से मिलता है, N equals to 12, और इस वाले से मिलता है, minus के 53, अपॉन में 4, यह वाला जो आपका है, यह neglected है, क्योंकि number of terms, negative में नहीं ले सकते आप, तो इसको कर दोगे neglect, neglected, तो final जो number of terms जो आएगा, वो आएगा, N equals to 12, यह final answer है, इस कोईलेट कर दो,